हेलो एव्रीवान वेल्कम बैक टू माई चैनल गाईस मैं एक और यू डीडिंग के साथ आ गई हूँ कैसे हैं आप सब आई होब कि सभी अच्छे हैं खुश यार अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं तो अभी जो डीडिंग करने वाली हूँ आप सभी लोगों के ल आने वाला है जेनरल रीडिंग है तो हो सकता है सभी के साथ रैजोनेट हो सकता है ना हूँ तो फ्लीज किपन ओपन माइंड रीडिंग टाइमलेस है तो जब भी आप यहां तक पहुंचें आप देख सकते हैं सोलमेट आपकी तरफ से कार्ड है को के दो कार्ड आपकी पॉ लगाध पहुंचेंगी पोई लग्याजवेद को से कार्ड आपकी तरफ से हैं समकहिं रीडियो पोई आपके पोई प्लींगरन माफ्यप सो जाह दो कर्याजिय अनुला कंग दो के तरफ से कार्ड है कर्ड निग करा कार्ड है अन्रनीग हैं से बॉन पहुब आपन आ है , I hope कि सारे कार्ड आपको दिख रहे हैं यह जो compartil propulsion का कार्ड है यह बतार रहा है कि आप दोनों ही इस टाइम थोड़े से disturbing दिख करे हो अपनी लव लाइए खरे हो रो रहा हो परिशान और हो दोनों की तरफ से है क्योंकि ये कार्ड आपको लगता है डिले है लेट है आपके परसन के अंदर तो पेशन्स दिखी नहीं रहे हैं ये परसन जो चाहते हैं कि जितनी जल्दी हो सके चीजे क्लियर हो जाए लाइफ में और कोई कन्फूजन नहीं रहे कभी कभी पते क्या होता है ये परसन ना पेशन्स नहीं रख पाते इसको डिसीजन भी जल्दी लेने हैं फिर उस डिसीजन का जो असर होता है फिर उससे भी इरिटेट हो जाते हैं तो मतलब धहरे सबर नाम की चीज नहीं है आपके परसन में अगर देखे जाये तो इस वज़ाज से हो सकता है कि इस परसन को इरिटेशन होती हो लेकिन जो भी है गाईज चाहे ये सबर रख पा रहे हैं या नहीं रख पा रहे हैं जो चालेंज इसके सामने आएंगे इनको वो एक्सेट करने पड़ेंगे इसी तरही के से इनका सोल एक्स्पेंशन भी होगा इनको सही गलत समझ में आएगा इस परसन को कही ना कहीं देखो गिल्ट इसे लिए है क्यूंकि इसको पता है कि इसने आपको हर्ट किया हुआ है हो सकते है आपके परसन की लाइफ में कुछ नया शुरू हुआ है कुछ नई जॉब मिली है या फिर कुछ नया इसने स्टार्ट किया है लेकिन फिर भी गिल्ट है इस परसन को क्योंकि अपने सोल मेट को हर्ट कर रहे हैं और आपकी तरफ से गाईज आपको देखो आपको तो क्लियर पता है कि आपका सोल कनेक्शन है आपके परसन के साथ और आपको फेथ है आगे सब कुछ अच्छा हो जाएगा आपने लाइफ में विजडम लाने की कोशिश कर रहे हैं आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं लाइफ को अच्छी तरीके से बैलन्स आपका बन जाए इसके लिए आप पोशिश कर रहे हैं और आपको पता ही कि आपके परसन के साथ आपका स्थोल कनेक्शन है यह सारी चीजों की इंफोमेशन है आपको अच्छी तरीके से जानकारी है आपके पास लेकिन येस आपको भी ना कुछ चीजों को मतलब इग्नॉर करके चलना पड़ सकता और माफ करना पड़ेगा अपने परसन को ये चीज़े हैं गाईज तो येस आप दोनों की लाइफ में कही ना कहीं उलजने हैं लेकिन दोनों हर्ट हो एक हर्ट नहीं है याप हर्ट दोनों ही हो आप ऐसा नहीं है कि बस ये बहुत खुश है और आप बहुत दुख हो ऐसा नहीं है दोनों ही hurt हो अभी और कुछ न कुछ देखो आपका तो faith बढ़ रहा है आप अपनी life में अच्छा perform भी कर रहे हैं लेकिन आपके person अच्छा perform नहीं कर रहे हैं तब ही तो guilt में है आपकी तरफ से guilt का कार्णी है बलकि आपकी तरफ से तो कार्ण है कि आप इस person को माफ कर दो ठीक है क्योंकि अगर यह आपको hurt कर रहा है और आप भी नराज हो अच्छी vibes इस तक नहीं पहुँच रही है तो कोई change नहीं आएगा इस person की life में यह चीज़े हैं आपर show हो रही है तो आपकी life में काफी progress हो रहा है बट स्टिल आप थोड़ा सा hurt हो लेकिन यह person कुछ achieve किया इसने अपनी life में कुछ नया शुरू हुआ है लेकिन balance नहीं बना पा रहे है patience नहीं लग पा रहे है यह कमी है यहाँ पर देखते हैं आप अपने परस्ट आप दोनों यह दुसरे के बारे में क्या सोच रहे हो अभी star आपकी person confused है क्योंकि patience नहीं रख पा रहे है इसी वज़ा से confused है यह person आपका mindset बहुत clear है आपकी person का नहीं है देखो overthinking के वज़े से connection भी इसने rest पर छोड़ दिया surrender कर दिया लेकिन आपको पता है कि आपकी शादी होईगी इस person से आपको feelings आती है इस person को सच में इसको लगता है अभी इस person को देखो यह आपको time नहीं दे पा रहे है इसका main reason यही है कि यह person को पता है कि healing पूरी नहीं हुई है कुछ addictions है कुछ ऐसी चीज़े हैं जो heal करना है अभी इसलिए connection surrender करा इस person ने और overthinking करते हैं बहुत ज़ादा लेकिन आपका mindset हो बिल्कुल clear है और आपको पता है at the end क्या होना है तो इसलिए आप ज़्यादा रोते नहीं है परिशान नहीं होते और आपके पास अपने खुद की एक reputation है ठीक है जिसकी आप बहुत ज़्यादा care करते हैं और एक अलगी तरह का attitude standard है आपका जो आपने बनाया खुद के लिए maintain कर रखा है उसे आप खराब नहीं करेंगे किसी की भी वज़े से इवन अपने person की वज़े से भी नहीं ठीक है तो आपके इस अपने भी पूरे हो रहे है और इस connection पर भी आपका faith पूरा पूरा है कि हर चीज़ ठीक हो जाएगी आप frustrate नहीं होते, irritate भी नहीं होते उस connection के वज़े से लेकिन हाँ no contact situation है यहाँ पर ओके तो यहाँ से भी देख लेते हैं और क्या feelings हैं एक दूसरे के लिए आप अपने spiritual level पर काफी आगे बढ़ गए हैं और देखो आपके person आपको unique भी समझते हैं आप जैसा कोई है भी नहीं आप जैसा person नहीं मिला इसको आज तक life में आप अपनी life में देखो चाते हैं खुशियां और आप even इस person के लिए भी चाते हैं कि यह भी खुश रहे पर जिसके पास patience नहीं है न उसको खुशियां नहीं मिल सकती इसको लगता है कि आप अच्छा नहीं कर रहे हो perform या आप delay कर रहे हो अपनी life में क्योंकि जल्दबाजी कर रहे हैं न that is why इसको आपकी progress भी उतनी अच्छी नहीं लगेगी लेकिन आपके अंदर worth है से लिए आप पर stuck है आप unique हो आप special हो इस person के लिए और आप अपना सही rhythm से काम कर रहे हो guys आप अपने spiritual life में काफी आगे बढ़ रहे हो जो कि यही तो important है और खुश रहने की कोशिश भी कर रहे हो तो आप अपने level पर अच्छा कर रहे हो इनको थोड़े अभी चीज़े सीखने की जरुरत है और यह सीख भी रहे है ठीक है सीख रहे है इनका भी soul expansion हो ही रहा है तो धीरे धीरे changes आएंगे और आप ही रहे है so don't worry देख लेते हैं next action क्या लोगे आप दोनो आप और जद़ डिवाइन के close जाने की कोशिश करोगे और जद़ आगे बढ़ने की कोशिश करोगे अपनी life में और काफी intuition आपका जो intuition पावर है वो भी काफी बढ़ रहा है आपकी person खुद को कुछ टाइम के लिए single ही रखने वाले हैं किसे बात नहीं करेंगे यह देखो आप इतने ज्यादा intuitive होते वे दिख रहे हो मुझे कि आप अराम से अपने person की feelings पता कर सकते हो वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में यह person भले ही single रहेंगे लेकिन येस आपको justice देने की कोशिश करेंगे आपको नहीं भूली नहीं पाएंगे या फिर divine को भूले नहीं देंगे क्योंकि दोनों के पास ही अभी कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आती हुई दिख रही हैं लेकिन आप जल्दी ही इन चीजों को overcome भी कर लेंगे जैसी कि आपको किसी चीज में decision लेने में दिक्कत आ सकती है बाकि आपके person 10 of swords का card है मतलब कि family से related कुछ problems दिख रही है या फिर ऐसा हो सकता है कि इनको अपने life को stable करना है वो चीज नहीं हो पा रही है तो कुछ ना कुछ problems दोनों की life में है चोटी मोटी है चैल बड़े level पर है आप किसी चीज में decision नहीं ले पाएंगे आपको time लगेगा decision लेने में लेकिन आपके person को जैसे घर खरीदना है या कार खरीदनी है या फिर अपना life living standard अच्छा करना है इसके लिए कुछ काम करना है यह सारा concern आपके person के पास रहेगा तो कुछ इस तरहा के दिक्कते हैं आप लोगों के पास तो अपने अपने level पर आप अपने healing करने की कोशिश कर रहे हो अपने काम पूरे करने की कोशिश क अच्छी बात है यह call will be answer लेकिन divine आपको आपके बिल्कुल answers देंगे ठीक है क्योंकि you and your prayers are never unheard क्योंकि आपकी जितनी प्रातना है जो भी आप प्रातना कर रहे हो भगवान सुन रहे हैं और आगे चल कर आपकी life में progress भी आएगी आएगी क्योंकि आप लोग efforts कर रहे हो दो बस आपके person को ठोड़ा patience पे काम करना पड़ेगा बाकी guys मुझे आपकी side से जागा problem दिखनी रही है आप बहुत अच्छा कर रहे हो अच्छा perform कर रहे हो अपनी life में और ऐसे करते रहे तो जल्दी आप दोनो union के पास भी पहुँच जाएंगे ठीक है this is your reading I hope कि आपके साथ resonate होई हो आपको पसंद आई हो तो अभी के लिए बस इतना है guys bye take care